हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग AMU 11th entrance का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो, आई नो, बट अभी तक जो है AMU 11th entrance का फॉर्म आया नहीं है। तो कुछ दिन में जो है ये अपडेट मिल जाएगा आपको और ये विद इन अ वीक और विद इन टेन डेज़ तक ये आ जाना चाहिए फॉर्म, ठीक है। तो एक बार आपको मैं और अपडेट कर दूँगा, तो उस हिसाब से आप लोग और फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊँगा। तो अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है। अभी मैं फ़िलहाल सिलेबस की बात करूँगा कि आपको कहाँ कहाँ से क्या क्या पढ़ना है 11th entrance के लिए, ठीक है। तो एक छोटा सा मतलब चूँकि मैं स्टूडेंट रह चुका हूँ AMU का, तो मुझे थोड़ा सा आइडिया इस बारे में, तो मैं आपसे जस्ट वो आइडिया शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो कहाँ कहाँ से पढ़ना आपको सामने दिख रहा होगा वैसे तो, कि सबसे पहले तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप एन सी ई आर टी पढ़िए। एन सी ई आर टी से जो क्वेश्चंस होते हैं, बेसिकली एन सी ई आर टी को प्रेफरेंस देना है आपको सबसे पहले। और ध्यान रखिएगा ये चीज़ कि नाइन्थ एंड टेंथ ये दोनों एन सी ई आर टी को पढ़ना है, नाइन्थ के भी और टेंथ के भी पढ़ना है आपको, ठीक है। और टेंथ के ज़्यादा जो पार्ट होते हैं वो टेंथ से आते हैं, नाइन्थ से बहुत कम आते हैं, बट फिर भी दोनों को पढ़ना है और दोनों को एकदम बिल्कुल डिटेल रीडिंग रीडिंग करनी है आपको, ठीक है। अच्छे से रीड करना है, लाइन बाय लाइन। बॉक्सेस जो होते हैं, मैं आपको अभी एन सी ई आर टी ओपन करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो वो सब चीज़ पढ़नी है, एक्टिविटीज़ हो चाहे कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज हो, उसमें सब कुछ पढ़ना है। क्योंकि आप अगर सिर्फ एन सी ई आर टी भी सिर्फ पढ़ के जाते हो ना, तो आप आराम से sixty to seventy percent marks आराम से गेन कर लेते हो। बट चूंकि हमें तो पूरी तैयारी करनी होती है एट्टी टू नाइन्टी परसेंट के लिए, तब जा करके, राइट, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है ना, तब जा करके जो हमारा वो बनता है सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी, सेवेंटी फाइव परसेंट। बेसिकली देखिए, आप इतना ध्यान रखिए कि मिनिमम सेवेंटी फाइव परसेंट तो आपको लाना होता है, क्योंकि सिलेक्शन जो ज़्यादातर देखा गया, जो एवरेज मार्क्स है सिलेक्शन के लिए, वो सेवेंटी फाइव परसेंट है, ठीक है। यानी हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव मार्क्स आपको लाने होंगे। अब ये टारगेट लेके चलिएगा, ठीक है, क्योंकि सेवेंटी फाइव, सेवेंटी प्लस रहते हैं तो चांसेस के, यू नो, सिलेक्शन के चांसेस होते हैं, सॉरी। तो इसलिए इस बात को ध्यान में रखिए। उसके बाद एन सी ई आर टी के बाद आपको जो है गाइड की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि आपको चेक करना है कि मैंने जो तैयारी की है, मैंने जो पढ़ा है, तो मैं कितना तैयार हूँ इस टेस्ट के लिए। तो उसके लिए गाइड है कॉन्सेप्टम की, चूँकि मैं था तो मैंने भी यही यूज़ किया था, कॉन्सेप्टम गाइड। तो कॉन्सेप्टम की गाइड आती है, मैं वो भी अभी दिखाऊंगा आपको, फ्लिपकार्ट पे ईजिली मिल जाएगी आपको। पहले तो ये था कि ए एम यू जाना पड़ता था, मिलता नहीं था, राइट, या फिर जामिया नगर दिल्ली में जाना पड़ता था और वहाँ की बुक शॉप्स में मिल जाती थी ईजिली। लेकिन क्या है कि अब आराम से आप घर बैठे मंगा सकते हैं इस चीज़ को। कॉन्सेप्टम की गाइड को मैं आपको इसके लिए भी गाइड कर दूंगा, फ्लिपकार्ट से मिल जाएगी। उसके बाद चलते हैं रेफरेंस बुक क्या लेना है। तो अगर आपके पास टाइम हो, अगर आप चाहते हैं कि मैं और डिटेल स्टडी करूं, बहुत ज़्यादा डिटेल में स्टडी करूं, तो लखमीर सिंह एस चंद की बुक आती है। तो एस चंद की जो बुक है वो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो की अलग अलग आती है, राइट। तो आप ना तीनों की थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है ये, और बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के साथ इसमें चैप्टर्स हैं। तो अगर आप वो ले लेते हैं तो, और अगर आप उसको पढ़ लेते हैं तो बहुत अच्छा खासा नॉलेज आपको मिल जाएगा वहाँ से, ठीक है। ये तब ये मैं ऑप्शनल में रखता हूँ, ठीक है। ये मैं ऑप्शनल क्यों रखता हूँ, क्योंकि मेन जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए बच्चों, मेन इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, आपको मैंने पहले ही बता दिया कि वो है हमारे लिए एन सी ई आर टी बच्चों, ठीक है। अच्छा, उसके बाद कॉन्सेप्ट की गाइड अगर ले लें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा क्वेश्चन का, है ना। जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए होते हैं, जो AMU के you know back year questions होते हैं वो आराम से मिल जाएंगे इसके अंदर, और उस लेवल के क्वेश्चंस मिलेंगे और और सारे ही सब्जेक्ट के मिल जाएंगे इसके अंदर। और जो उसके बाद लास्ट है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, मैंने पहले ही बताया आपको कि ये जो मैंने बताया है अभी फिलहाल रेफरेंस बुक, ये ऑप्शनल है, इसको ध्यान में रखिएगा, ज़रूरी नहीं है कि आप लें, ठीक है। अब अगर एक स्टूडेंट है जो लखमीर सिंह नहीं लेता है तो भी इस कंपटीशन को क्रैक कर सकते हैं आ, सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी और कॉन्सेप्टम गाइड या फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के बेसिस पर, राइट। बहुत बच्चों को तो मैंने यहाँ तक देखा है, चूंकि मैं AMU में था तो उस टाइम पर तो एनसीईआरटी, सिर्फ एनसीईआरटी बच्चे पढ़ के आ रहे हैं अच्छे से और आराम से ईजिली वो 75% गेन कर ले रहे हैं, ठीक है। तो आप इस लेवल की तैयारी कर लेंगे तो ईजिली हो जाता है, ठीक है। कुछ ट्रिक एंड टिप्स सीखने होते हैं चूंकि कम you know आसानी से हो जाए क्वेश्चंस, तो आप कॉन्सेप्टम गाइड लेंगे तो आसानी से मिल जाए। और आजकल तो नेट का ज़माना है तो आप आराम से टिप्स सीख सकते हैं मैथमेटिक्स के खास करके। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप जितना ज़्यादा लगाएंगे, दो साल चार साल पाँच साल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएंगे, उतना ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और इतनी आसानी होगी आपको you know इस कंपटीशन को क्रैक करने में, क्योंकि आपको पहले ही आइडिया लग जाएगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कैसे सॉल्व कर, यानी क्वेश्चन कैसे आते हैं, किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं और कैसे टैकल करना होता है उन क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये था कुछ you know ये कुछ गाइडेंस थी हमारी तरफ से। अब बाकी आप तैयारी कीजिए अभी से ही, क्योंकि एग्जाम लगभग आप लोगों के ख़त्म हो चुके हैं। एग्जाम फिनिश होने के बाद हम लोगों का ऐसा होता है कि तैयारी सर करें तो करें कैसे, स्टार्ट कहाँ से करें। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं क्लास टेंथ, क्लास टेंथ का क्योंकि आपने पढ़ा रहा होगा अभी जस्ट, अभी आपके रिवीजन में क्लास टेंथ, तो पहले क्या कीजिए आप, चूंकि क्लास टेंथ से ज़्यादा पार्ट आते हैं तो क्लास टेंथ को आप अच्छे से एक बार और रिवाइज कीजिए, डिटेल्ड स्टडी कीजिए, पढ़िए, आपके पास अभी टाइम है, सफिशिएंट टाइम है। और AMU बहुत जल्द में एग्जाम नहीं करवाती है, काफ़ी फॉर्म भरने के बाद भी काफ़ी टाइम मिलेगा आपको, लेकिन ये टाइम जितना चाहो मतलब आपको तो लगेगा बहुत है, लेकिन अगर आप पढ़ोगे मतलब यूं ही निकल जाएगा ये टाइम जो है। तो इसलिए टाइम को एकदम कीमती प्रीशियस मानिए टाइम आपके लिए, और स्टार्ट अभी से लग जाइए आप, चूंकि अगर आपको एंट्रेंस क्रैक करना है, अगर आप वाकई जो है अपने टारगेट को अचीव करना चाहते हैं। अब मैं आपको ले चलता हूँ कि एनसीईआरटी में कैसे पढ़ना, और उसके बाद मैं आपको कॉन्सेप्टम का भी बता दूँ, ठीक है। तो चलते हैं ज़रा फ्लिपकार्ट पे, मैं आपको दिखाता हूँ कॉन्सेप्ट पे। कॉन्सेप्टम बुक लिखेंगे, आपके सामने ये सारे बुक्स आ जाएंगे, और आप इसमें से स्क्रॉल करके जो भी आपको, अगर आप इंजीनियरिंग और diploma engineering और साइंस दोनों की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए आप ये लेंगे, है ना। तो अलग अलग जेएनयू के लिए, AMU के लिए, जामिया के लिए, सबके लिए आपको यहाँ से बुक्स अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है। तो आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं, अपने you know address पे मंगवा सकते हैं इसको, ठीक है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ एनसीईआरटी ओपन करके ज़रा कि एनसीईआरटी से क्या क्या पढ़ना। आप देख सकते हैं कि मेरे सामने एक चैप्टर ओपन है क्लास टेंथ का, एसिड बेसेस एंड सॉल्ट्स, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसको तो लाइन बाय लाइन रीड करना ही है, साथ में जैसे ये बॉक्सेस, do you know वाले जो बॉक्सेस होते हैं, इसको भी आपको पढ़ना है। काफ़ी ऐसी चीज़ें होती है जो एक्स्ट्रा नॉलेज इस you know in boxes में पाए जाते हैं, और यहाँ से क्वेश्चंस पूछने के बहुत ज़्यादा AMU में चांसेस है। जब मैंने दिया था एंट्रेंस तो यहाँ से क्वेश्चंस काफ़ी पूछे गए थे, you know boxes में से, रिएक्शंस बीच बीच में से काफ़ी क्वेश्चंस आए थे, ठीक है।
एक्टिविटी हो गए तो एक्टिविटी को रटना नहीं है, आप जस्ट देख लीजिए कि किस चीज़ की एक्टिविटी है और ऑब्जर्वेशंस और रिजल्ट कंक्लूजन क्या क्या, बस इतना देखना है। एक्टिविटी है क्या, ऑब्जर्वेशन और कंक्लूजन, you know ये सब आपको सिर्फ देखना है इसके अंदर, है ना। कंक्लूजन क्या निकलता है, एक्टिविटी किस चीज़ का और कंक्लूजन क्या है इसका, ये आपको देखना होता है, ठीक है। उसके बाद आ, इसको लाइन बाय लाइन रीड करना है, सारी एक्टिविटी को देखना है। जैसे ये डायग्राम है, देखिए अब इस डायग्राम को समझ करके रखिए कि डायग्राम में किस चीज़ की you know reaction चल रही है। जैसे नीचे स्टेटमेंट लिखा होता है reaction of zinc granules with dilute sulphuric acid, तो जब जिंक का रिएक्शन डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ होगा तो किस चीज़ का फॉर्मेशन होगा, राइट। और हाइड्रोजन गैस को कैसे टेस्ट करेंगे, तो ये सारी चीज़ें इस डायग्राम के अंदर से इन्फॉर्मेशन मिल रही हैं। तो यहाँ से आपको ये, तो इस तरह से एनसीईआरटी को रीड करना है, हर एक रिएक्शंस को देखना है। अगर केमिस्ट्री है तो, फिजिक्स है तो एक्टिविटीज़ को ध्यान से देखना है, फॉर्मूला वगैरह ध्यान से देखना है, है ना। बॉक्सेस को पढ़ना है, ड्यूनो वाले जो बॉक्सेस होते हैं, जैसे ये एक और ड्यूनो आ गया, तो इस तरह के बॉक्सेस को आपको पढ़ के रखना होता है, ठीक है। जैसे एक ये सिंबल आ गया, फिगर 2.5 को दिख रहा होगा, वार्निंग साइन डिस्प्ले, हो सकता है सीधा सीधा ये पूछ ले किस चीज़ का वो, तो इस तरह से क्वेश्चन आप, आपको जो है ना इस तरह रीड करनी होती है। लास्ट में देखो एक चैप्टर की जो लास्ट में एंड में जो होता है व्हाट यू हैव लर्न करके, एक तो ये आ गया, देखो एक और बॉक्स है ड्यूनो का, तो ये भी पढ़ना है आपको, ठीक है। ये कुछ छोटे छोटे बॉक्सेस होते हैं और लास्ट में होता है व्हाट वी हैव लर्न करके एक you know एक समरी होती है पूरे चैप्टर की समरी, तो वो समरी को भी आपको ध्यान से पढ़ना होता है, ठीक है। <clears throat> जैसे देखिए यहाँ पे व्हाट यू हैव लर्न, अब इसके हर पॉइंट्स को अच्छे से पढ़िए, रीड कीजिए, हाईलाइट कीजिए अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट लगता है तो। तो इस तरह से आप जो है एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं AMU के एंट्रेंस के लिए। आ, जैसे ही फॉर्म आता है मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगा और फॉर्म फिलिंग का पूरा प्रोसेस बता दूंगा, तो आप इस पर बने रहिएगा। और अगर आप नए हैं, मैं फिर से कहता हूं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसको लाइक एंड शेयर कीजिए, शेयर कर दिए ताकि लोगों को भी पता चल जाए, दूसरे बच्चों को भी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच.